Welcome to INEXT exam. आज है 12 जनवरी 2023 और 12 जनवरी 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 जनवरी को राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। मानव तस्करी के बारे में जागरूकता पैदा करने और मानव तस्करी पीड़ितों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 11 जनवरी को मानव तस्करी जागरूकता दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस मनाया गया। 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया। 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया गया और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया। तो जनवरी में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खेलो इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला खो खो लीग कहां आयोजित की जा रही है? तो ये चंडीगढ़ में आयोजित की जा रही है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये 10 जनवरी को शुरू हुई है और 13 जनवरी तक चलेगी। खेलो इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला खो खो लीग ये चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में आयोजित की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हर्बालाइफ ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो हर्बालाइफ ये एक न्यूट्रिशन ब्रांड है, इसने अभी स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है स्मृति मंधाना और इन्हीं को हर्बालाइफ ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अच्छा, अभी रियल 11 का ब्रांड एम्बेसडर कुलदीप यादव को नियुक्त किया गया।
नबी टेक्नोलॉजी ने एम एस धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। स्केचर्स इंडिया ने कृति सेनन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया और प्रमुख एडटेक कंपनी बायजूस ने लियोनल मेसी को एजुकेशन फॉर ऑल पहल का ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जयपुर फ़िल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है? तो अपर्णा सेन को जयपुर फ़िल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये पाँच दिवसीय जयपुर फ़िल्म फेस्टिवल है और इसी में अभिनेत्री, निर्देशक और पटकथा लेखिका अपर्णा सेन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है पतंग राव कदम पुरस्कार अदार पूनावाला को मिला है। 2022 के लिए एकलव्य पुरस्कार पंकज अडवाणी को प्रदान किया गया। Rising star of the year पुरस्कार के लिए अंतिम पंगाल को नामित किया गया। अबनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला है। गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया और अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने कहा कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण किया है? तो अभी डीआरडीओ ने उड़ीसा में कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation, इसने अभी उड़ीसा में चांदीपुर इंटीग्रेटेड रेंज में कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण किया है। पृथ्वी सेकंड मिसाइल, इसकी रेंज है 350 किलोमीटर और ये 500 किलोग्राम से 1000 किलोग्राम तक हथियार ले जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व और अंतिम राजा कॉन्स्टेंटाइन का निधन हुआ है? तो कॉन्स्टेंटाइन ये ग्रीस के पूर्व और अंतिम राजा थे और अभी बयासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ग्रीस, तो ये है मैप में ग्रीस। ग्रीस की कैपिटल क्या है? एथेंस। ग्रीस की करेंसी क्या है? यूरो। और ग्रीस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? कियारियाकोस मिट्सिकाटीज। कौन है? कियारियाकोस मिट्सिकाटीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ए सी I L यानी कि electronics corporation of India limited के सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अभी अनुराग कुमार को ए सी I L के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अनुराग कुमार और इन्हीं को ए सी I L के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। अच्छा, अभी रत्न एवं आभूषण परिषद के चेयरमैन संयम मेहरा चुने गए। भारत पे ने सीईओ के रूप में नलिन नेगी को नियुक्त किया। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी शिवा चौहान बनी है। पंकज मोहन ने भारतीय वायुसेना की पश्चिमी कमान संभाली है और उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस फ़िल्म को ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया? तो द कश्मीर फाइल्स को अभी ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। विवेक अग्निहोत्री की फ़िल्म है द कश्मीर फाइल्स और इसको अभी ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत का सबसे अधिक प्रदूषित शहर कौन सा रहा है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2022 में सबसे अधिक प्रदूषित शहर दिल्ली रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। दिल्ली में पीएम 2.5 का लेवल सुरक्षित लेवल से दो गुना तक ऊपर पहुँच गया, तो दिल्ली सबसे प्रदूषित रहा। दूसरे नंबर पे फरीदाबाद रहा है और तीसरे नंबर पे गाजियाबाद रहा है। तो ये तीनों आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुदर्शन पटनायक ने कहा दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक बनाई है? तो सुदर्शन पटनायक ये एक रेत आर्टिस्ट हैं और इन्होंने उड़ीसा में कटक नदी के तट पर दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक बनाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पाँच हजार हॉकी गेंदों का उपयोग करके 105 फीट लंबी ये हॉकी स्टिक बनाई है। ये दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक है जिसका निर्माण रेत से किया गया है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य उड़ीसा बना है। उड़ीसा सरकार ने लंपी त्वचा रोग का निःशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा की है। उड़ीसा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की और उड़ीसा सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है।
उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है और जगन्नाथ टेंपल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक्सिस बैंक ने मैक्स लाइफ में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए समझौता किया? तो अभी एक्सिस बैंक ने मैक्स लाइफ में सात प्रतिशत हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एक्सिस बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में तेईस प्रतिशत आरक्षण को मंजूरी दी? तो अभी उत्तराखंड के राज्यपाल ने महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में तेईस प्रतिशत आरक्षण को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उत्तराखंड, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड सरकार ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया है। उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट किया गया है। उत्तराखंड ने 9 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेले का शुभारंभ किया और उत्तराखंड के औली मिलिट्री स्टेशन में रक्षा मंत्री ने शस्त्र पूजन किया। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। यह भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। सबसे पुराना है, इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। उत्तराखंड में फूल देही त्योहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है और हरेला पर्व ये भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का सबसे तेज भुगतान ऐप कौन सा लॉन्च किया गया? तो पे रुप, ये भारत का सबसे तेज भुगतान ऐप लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पे रुप, इस ऐप का उपयोग करके utility bill, landline bill, mobile recharge, DTH recharge, ये सब काम किए जा सकते हैं। तो ये भारत का सबसे तेज भुगतान ऐप है जिसे अभी लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तिरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी जयपुर में तिरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसका उद्घाटन वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने किया है और इसकी अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 जारी किया गया है, इसमें जापान टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यहाँ पे दो जगह जापान लिख गया है, ध्यान रखना है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में जापान टॉप पर है, यानी कि अगर आपके पास जापान का पासपोर्ट है तो आप दुनिया के सबसे अधिक देशों में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हो। जैसे अगर आपके पास जापान का पासपोर्ट है तो अभी आप एक सौ तिरानवे देशों में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हो। तो जापान हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में टॉप पर है। सेकंड नंबर पे है सिंगापुर और साउथ कोरिया। अगर आपके पास सिंगापुर और साउथ कोरिया का पासपोर्ट है तो आप दुनिया के एक सौ बानवे देशों में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हो। और तीसरे नंबर पे है जर्मनी और स्पेन। अगर इन दोनों कंट्री का पासपोर्ट आपके पास है तो आप दुनिया के 190 देशों में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हो। तो ये आपको याद रखना है। जापान का पासपोर्ट पहले नंबर पे है, सिंगापुर और साउथ कोरिया का पासपोर्ट दूसरे नंबर पे है, जर्मनी और स्पेन का पासपोर्ट तीसरे नंबर पे है। अच्छा, अपने देश भारत का पासपोर्ट कौन से नंबर पे है? तो अपने देश भारत का पासपोर्ट पिचासी नंबर पे है। अगर इंडिया का पासपोर्ट आपके पास है तो आप दुनिया के उनसठ यानी कि 59 कंट्रीज में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हो। अच्छा, जापान टॉप पर रहा है तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फुमियो किशिदा। अच्छा, अभी भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। मालाबार एक्सरसाइज 2022 जापान में शुरू हुई। जापान ने समलैंगिक कपल के लिए एक साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की। जापान ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया। जापान गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटाएगा। इतना आपको जापान के बारे में याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य में पारंपरिक चेरचेरा महोत्सव मनाया गया? तो अभी छत्तीसगढ़ में पारंपरिक चेरचेरा महोत्सव बनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य कौन सा बना है?
चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.